सद श्रीरिया काल तुसी वेख रहे हूं टीवी पंचाब ते मैं हाँ थोड़ी ना इंदब्रीद कॉर्स पंगीडा खबरां दे इस वुलेटें विश थोड़ा स्वागते सब तो बेला नजर मार देया हैडलाइन दे कैनडा तो टीयार बारे आई वड़ी अप्टेट एक मिलियन टीयार रह रही हाने कैनडा तेने सूपया तो इमिग्रेशन दी खबर जानों किने सद्धे कीते गये चारी करादा हुया जिकर विरोधी लीडर ने चुक्या मोदा इमिग्रेशन दी नाम दे तोखा कहियां दे होई कारवाई पास सहाथ से बारे जानकारी पीड़ता दी पहचान चन तक कैनडा तो टीयार दे बारे जानकारी सामने आई है जथे दस्या क्या कि कैनडा विच मौचूदा समय किने टीयार है एक स्टड़ी तो पता चले आए कि कैनडा विच एक मिलियन तो वाद टीयार रह रही हैं वी जून नो एक स्टड़ी रिलीस केती गई जुथे स्टाटिस्टिक्स कैनडा ने कुछ अंकड़े जारी कीती है इस स्टड़ी तो पता चले आए कि जड़े नोन प्यार हन उना कारण कैनडा दी अबादी विच वाता हुए पाव कि देश दी अबादी दे वेच नोन प्यार योगदान पा रही ने इस वेच असाइलम सीकर्स टिया ते अंटराश्ट्री विद्यार्थ कानों शामल कीता क्या साल दोजार इकी वेच एक मिलियन दे करीब नोन प्यार कैनडा वेच रह रही सन जिसना मतलब है कि वो कैनडा दी अबादी दा दो इशारिया पांच फीस दी हिस्सा है इस तो बाद दोजार इकी दे वेच ए दिखन मिले है कि चारी इशारिया एक फीस दी नोन प्यार अजही हैं जिना कुल वर्क परमिट है चौदा इशारिया दो फीस दी स्टडी परमिट दे उपर हैं दे रिफ्यूजी प्रोटेक्शन अदीन पंतरा इशारिया एक फीस दी आँदे ने टी आर दी काटेगरी दे वेच आठ इशारिया साथ फीस दी नो रख्या गया दिनाल की इत्थे सुपर वीजा होल्ट स्टावी जिकर कीता गया है सब्तो वटी गंटी दे वेच पार्टी टी आर कैनटा वेच रह रहे हैं ते दूस्ट्री नंबर दे उपर चीन दस्या चारिया पार्टिया वास दे अठा इशारिया पांच फीस दी दा आंकडा ते चीन वास दे दस इशारिया पांच फीस दी दा आंकडा सांचा कीता गय जो की कैनेटा वेच टी आर हान असाइलम सीकर्स दिवेच वाद नाइजीरिया दिनाल समन्तित लोग दसे गईने जिना दी गणती 10.07 पीज दी पार्थियां दी 8.03 पीज दी ते मेक्सिको दिनाल समन्तित लोगा दी 8.01 पीज दी दसी गई है ओंटेरियो दिवेच नाइजीरिया नाल समन्तित लोगा दा अंकडा 15.04 दी सांचा कीता गया देन सूबियां तो इंमिगरिशन बारे जानकारी सांचा कीता गया जते दस्या क्या किना प्रोविंसेस वालो जो ट्रॉग करडेगे स्विच किन्ने उमीद वारा दी किसमत जाकी है। स्विच किन्ने उमीद वारा दी किसमत जाकी है। स्विच किन्ने उमीद वारा दी किसमत जाकी है। स्विच किसमत जाकी है। स्विच किसमत जाकी है। स्विच किसमत जाकी है। स्विच किसमत जाखाओास हम फायोब इन है का बाइब माफकाया फ जपीस वर डे में कास्न कापायत की न न ही जडा है विल्ड ए雜ा पी जल व번 के ओनोंग क自至ुusta हमें से काभर्म सिबस्द choosing कान है अन॒ जाद काण बाइ तर QE S na 2 शट sana कि taking the N कार बाड़ है that big cities get to the number of houses that get built. I will require every big city increased housing completions by 15% per year or lose infrastructure money. But there will be a carrot. Those that speed up and lower the cost of permits and free up land to build more homes will get a building bonus from the Polyam government because they will help put more houses in our communities so that young people can once again own a home in their 20s and start a family. In other words, I am going to bring homes people can abort by getting the gatekeepers out of the way and letting builders build. Manitoba was just a cleanly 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 and it was a cleanly cleanly cleanly. They were kept in the press release. They are here today and they too are making their way through the enormity of what's occurred. The main thing that's helped me cope through everything that's happened is how everyone came together. The passing motorist at the scene, rural fire departments, students, EMS, police, mental health workers, community members, local churches, and of course the victims' families. Supports were put in place for the family right away. Offers for assistance and support for this tragedy showed the compassion of Manitobans and Canadians. I was there with the families on that first day as they awaited news on their loved one and having no idea what to expect. At the scene, people came from all over to assist. Officers at the Dauphin Detachment and Parkland area, as well as major crimes investigators, came in after their shifts to answer the phones even though they couldn't tell people what they wanted to hear, where their loved ones were. We knew it was important that there was a voice on the end of that phone when those families called us. The impact of this loss will be felt for a long time to come. The impact of this loss will be felt for a long time to come. The statistics of Canada have been reported that in the first place, the Americans have been suffering for a long time to come along in the 50s the Americans have still suffered. Statistics Canada has been reported as is the last इस साल दी तुनला देवेच अमरीका सफर करनवाली कैनेडियन्स दा आंकड़ा वद दर्ज कीता गया है पर अजे वी ए आंकड़ा प्री पैंटामिक लेवल दी उपर नहीं पहुंच सक्या अप्रेल महीने वेच आठ लग तो वद कैनेडियन्स अमरीका गया है साल दोहुसार पाई देवेच एक गिंड़ दी काट सी जिसते मुकाब्रे होन ते इशारिया छे फीस्दी दा वद दर्ज कीता गया इस्तो पहला अप्रेल दोहुसार उन्नी देवेच ए अंकड़ा एक इशारिया दो मिलियन्स दा सी इसतो इलाबा बॉड़े दी राही जानवालियां दी किंड़ी देवेच वाता दर्ज कीता क्या है स्टाटिस्टिक्स कैनेडा तर क्याना है कि कैनेडियन्स ट्रेडे की अमरीका दौरी दियो पर गये तेने इशारिया दो मिलियन्स वापिस ट्रिप्स आया है इमिग्रिशन दी नावदियो पर तोखा हुया है समन्दी कहिना खिलाब कार्वे कीती गई है कैटना देको सूपे दो अजय हां मामला सामड़ा है जो थे पता चले कि कुछ उमीद वारा दी जो परस्नल इंफोर्मेशन सी उदूसरे न भी दिखाई दे इमिग्रिशन दी बारे खबर सामने आएगे जिते सस्काच्वान दी इमिग्रिशन मंत्राले ने कोपनियाता दी उलंकणा दी मामले दी वेच कई मुल्जम बरखास्त कीती हां जिहां सस्केच्च्वान दे इमिग्रिशन मंत्राले ने क्लाइंट्स निया फाइलां तक आण उच तरीके दिनाल पहांच करन दे मामली वेच कुछ होर मुलासमा नू बरखास दकीता है इस बारे मंत्राले ने जान करी दिती जिस बारे उना दा क्यानाई की ओडिट वेच तेन होर मामले सामने आये हन जिते सापका मुलासमा ने उना डॉकुमेंट्स तक पहुँच कीती सी जिस वास दे उना कोड अधिकार नहीं साथ एकोज एकर शुरुवाती जांच तो बात होई सी जिस विच पाया गया कि एकर सापका मुलासम ने कथट गैर करूनी इमिगरेशन स्कीन दे हिस्से वजों 40 फाइलां तक पहुँच कीती मंत्राले ता कहना है कि हालिया बरखास्तगी संपफ तोर ते पहला दी उलंगणा नाल संबंदित नहीं है मंत्राले मुताबक उसने हाल ही दियां उलंगणामा बारे प्राइवेसी कमिशनर नू सूर्चत कार देता ते इस मामले देविच न्या मंत्राले नू भी शामल कीता किया न्याविपाग पहले केस विच शामिल मुलाजम दी जांच का रही हन जिसने बाद विच अस्तीफा देता इंवीग्रेशन मंत्राले ने नहीं दस्या कि इस ताजा मामले दे विच किनने मुलाजमा नू नौकरी दो कटया गया इस तो इलावा मंत्राली ने मार्च दे वेच होई एक होर गोपनेता दी उलंगना दा जिकर कीता जिस वेच 8000 तो वाद लोका नू प्रभावित कीता गया जिना दी जानकारी दूसरे क्लाइंट्स दी रिपोर्ट दे देखी जा सकती सी Ministry ने ब्यान दी किया कि एकक्लाइंट्स दुसरे क्लाइंट्स दे नाम उना दास्सकाच्चवर। नमजद प्रोग्रम आइडी नंबर, काटगरी जिस तहट उनाने प्रोग्रम वास्त अर्जी देती सी, उना दी अर्जी दी किसम अर्जी दी मौझूदा स्थेती, अर जी जमा करण दी तरीक ते उनना दे वर्क परमिट दी म्याद पुगंड दी मिती देख साकते सन। ए रिपोर्ट उना हूर क्लाइंट्स नो दिखाई दे रही सी जिसने ए अधिकारत नहीं सन। अम्रिका दे वड़े लीडर दिलजी दोसांच दे फैनहान प्रदानमुत्री नरंदर मुदी दे अगिड़े दोसांच दे तारीफ कीते गई। नरंदर मुदी अम्रीका दोरीदे उपर गए हुए संज जब्र आधिकारियां ने उना दा शांवदार स्वाकत कीता। अमरीका दे वड़े स्यास्तदान दलजी दोसांच दे फैन हन। जो थे इना स्यास्तदान अवलू परदान मंत्री नरिंदर मोधी दे सामने दलजी दोसांच दे बारे वड़ी काल कैन दिया, किहा है कि असी उस दे फैन हा। जिहां अमरीका दे विदेश मंत्री आंटिनी ने प्रदान मंत्री नरिंदर मोधी दे विदेश दोहरे दोरान पंजाबियां दामान वताया। प्रदान मंत्री मोधी दे सामने उनाने कुछ चेला विच दलजी दुसांच दे गीतना दे डांस करन दी गल गये। इन नहीं उनने पारत दे योग नों अपनी रुजानत दी रुटीन विच अपना के सेहत मंत्रें वास्ते परदान मंत्री मोधी दा तानवाद कीता अमरीकी विदेश मंत्री परदान मंत्री नरिंदर मोधी दा अमरीका ओंते तानवाद कीता गया इस दुरान विदेश मंत्री आंटनी ने केहा कि पारत साठी रुटीन दा हिस्सा है असी समोसे ते नाल नावला दा अनन्द मार दे हां असी मिंडिक लेंग दी कमेडी ते हास दे हां असी कोचेला विच दिल जी दुसांज दे गीता दे डांस करते हां हाँ प्रतान मिंत्री मोधी जी मैं निजी तजर्बे तो कह रहे हैं हाँ असी योग करके अपने आपनों फिट ते सेहत मंद रख दे हाँ दस ये कि एक लेप सोशल मीडिया उपर भी काफी वाइरल हो रहे है ते एक लेप खुद दल जी तसांच ने भी सांच वा कीता राष्ट्रबदी बाइडन नो लेके सवाल खड़े कीते गए जोथे विदियार्थिया दे लोन नो मौफ करन दा मुदा चगया गया है हाँ उस पे विच इस ता जिकर होया है जो भी लॉमेकर वलो इस बारे की कुछ केहा गया आँ तो हनुस नो देहां President Biden's student loan scam and urged my colleagues on both sides of the aisle to vote to override President Biden's veto of House Joint Resolution 45 which would overturn this ridiculous misuse of taxpayer dollars and transfer of wealth from the working class to our country's most wealthy and educated citizens Mr. Speaker, Middle Tennessee is home to many hard-working blue-collar workers who do everything they can to provide for their families and live within their means many of them made tough decisions to forego attending college to pursue careers in skilled trades like becoming an electrician, a plumber, or a carpenter each valuable skill sets and careers that keep our communities running and provide services we could never live without in fact 66% of the folks in the Tennessee's 6th Congressional District have no college degree this along with those who responsibly took out student loans and paid them back means that an estimated 759,000 people whom I represent are ineligible for the Biden administration's proposed student loan giveaway to put this into perspective the total population of Tennessee's 6th Congressional District is 768,525 so a whopping 98.7% of folks whom I represent will never see a penny of the billions being wasted on this ill-guided proposal what's even worse is that it will cost the folks of my district an estimated 1.53 billion are almost $2,000 per individual at a time when the U.S. national debt has surpassed 32 America's specify the 270-2ということ, the U.S. national debt has been mentioned as well as the U.S. has been mentioned as well as the U.S. national debt as well as the U.S. national debt has been mentioned as a foreign debt in the country's number of US and the U.S. national debt जर तो कंदे हो जगानुन कानडा बीज़ी जओने एंफ लाक्षाइब, बादक को क के जड़ी जपने में लगन्ग एप्की में होनोपी। टेते हैं 204 confr januinaux फिजस्ट जणे sia कुबाँद बातर गडएंद स्पार गांसे每वेस्ट कर दंदिaking cek que already य etiqu Kay developing you인지 also even Jamo but climate change as we all know is a global issue its impact requires a global response. Countries are increasingly working together with each other when they are faced with extreme weather events certainly Canada has participated when needed we for example said 160 canadian personnel to Australia during the 2019-2020 period, and certainly for decades, Canada and the United States have both received and deployed firefighting support to one another most years. La réciprocité internationale signifie centré d'é en cas de besoin. That is why I am certainly pleased to have met with Ambassador Cohen this morning to sign a memorandum of understanding between Canada and the United States. Nous sommes des alliés, des partenaires, des voisins. Nous nous soutenons mutualement lorsque c'est nécessaire. This MOU will increase the ease of cross-border support and modernise many existing agreements. It makes our support, our reciprocal support, more efficient. It will enhance our ability to fight wildland fires. It sets out procedures for the exchange of these resources. It establishes a framework that encourages mutual assistance and cooperation. on issues related to mental health. To all the members of the committee who are here today, I'm Dr. Vivek Murthy, I have the privilege of serving as Surgeon General and as Vice Admiral of the U.S. Public Health Service Commission Corps, but I'm most importantly here as a father of two young children who is concerned about their future and the future of kids across America. And I'm here to speak about what I believe is the defining public health issue of our time, and that is a youth mental health crisis. It now threatens the foundation for health and well-being for millions of our children. In 2021, more than two in five high school students, including almost 60% of girls and 70% of LGBTQ youth, reported feeling persistently sad or hopeless. Nearly one in five high school students reported making a suicide plan, and this followed a 57% increase in the suicide rate among young people in the decade prior to the pandemic. In response to this crisis in December 2021, I issued a Surgeon General's advisory on protecting youth mental health. And I did this to call our nation's attention to this urgent issue and to the need to act. Over the last two years, I am grateful that Congress on a bipartisan basis and the Biden administration have made unprecedented investments to strengthen the mental health care system and to connect more youth to care. These investments have already started to help children and families. But as all of you know, we have much more to do. Last month, my office released two new Surgeon General's advisories, one on our epidemic of loneliness and isolation, and the other on social media and youth mental health. Together, they explore two important drivers of the youth mental health crisis. Regarding loneliness and isolation, we now understand that social disconnection is both exceedingly common and profoundly consequential. About one in two adults are reporting measurable levels of loneliness, and social disconnection is associated with an increased risk of not only depression, anxiety, and suicide. This is a health crisis, झाल